पिछले कुछ समय में जम्मू कश्मीर बैंक की कारगुजारियों पर राज्यपाल प्रशासन के तल्ख रवैये की सराहना करते हुए एमएलसी विबोध गुप्ता ने इसे एक ऐतिहासिक कदम करार दिया है। एमएलसी विबोध गुप्ता ने कहा है कि भ्रष्टाचार के प्रति राज्यपाल प्रशासन के इस तल्ख रवैये में कई सुधार आने की संभावना है, जिनसे जम्मू कश्मीर की दशा और दिशा बदलने में सहयोग मिलेगा। दूसरी ओर एमएलसी ने जम्मू कश्मीर में आने वाले समय में विधानसभा चुनावों का हवाला देते हुए दावा किया है कि चुनाव में भाजपा पूर्ण बहुमत में आएगी और अगला मुख्यमंत्री भी भाजपा का ही होगा।
जम्मू कश्मीर बैंक के चेयरमैन को हटाया गया और जम्मू से रहने वाले एक छिब्बर जो हैं, मिस्टर छिब्बर, उनको जो है चेयरमैन बनाया गया। ये अपने आप में बड़ी बात है, ऐतिहासिक बात है। और जिस ढंग से उसके बाद वहाँ उसको विजिलेंस ने जाकर वहाँ पर जाकर छापा मारा और चेयरमैन के चैम्बर को जो है उस उन्होंने कैप्चर कर लिया और खंगाला जा रहा है कि कितने बड़े बड़े घपले जो हैं वो इस समय जो है वहाँ पर हुए हैं। बड़े रिफॉर्म आने वाले हैं, बड़ी ऐसे बड़े फैसले आने वाले हैं जिससे जम्मू कश्मीर की दशा और दिशा बदलेगी। इस समय बात आ रही है कि अमरनाथ यात्रा के बाद यहाँ पर चुनाव जो है वो करवाए जाएंगे। उसके लिए भारतीय जनता पार्टी तैयार है। और मैं एक बात बता दूं कि इस बार भारतीय जनता पार्टी अकेले अपने दम पर यहाँ सरकार बनाएगी और पहली बार जम्मू कश्मीर के अंदर जम्मू का जो है चीफ मिनिस्टर बनेगा, ये तय है।
जे.के न्यूज़ पॉइंट से रेणु बाला की रिपोर्ट।